हेलो बच्चों, welcome each one of you to today's session. और अब हम बात करने वाले हैं नॉमेनक्लेचर या बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के बारे में, यानी कि ऑर्गेनिजम्स को नाम देने की भी आवश्यकता है। भाई हमने उनके कैरेक्टराइजेशन को कर लिया, आइडेंटिफिकेशन को अंजाम दे दिया, अब एक नाम रखने की आवश्यकता है। नाम किस वजह से? नाम होता है पहचान के लिए। जैसे मेरा नाम प्रदीप है तो मैं इस नाम से जाना जाता हूं, लेकिन इस नाम में एक दुविधा है, एक परेशानी है। वो क्या है? सेम नेम के कई लोग हो सकते हैं, तो ये आइडेंटिफिकेशन यूनिक नहीं है। चलिए आपने कहा कि नहीं, नेम के बाद सरनेम लगा देते हैं तो शायद यूनिक हो जाए आइडेंटिफिकेशन। बिल्कुल, Pradeep Singh, लेकिन अभी भी कोई गारंटी नहीं है कि मेरे ही नाम के ना जाने कितने लोग इस देश में रहते हों, है ना। तो ये नामकरण तो ठीक है लेकिन यूनिक नहीं है। तो आइए जानते हैं कैसे यूनिक वे में नाम को रखा जा सकता है। तो सर्वप्रथम नोमेनक्लेचर पर चर्चा। नोमेनक्लेचर का मतलब है naming of organisms is called nomenclature. किसी जीव को कोई नाम देना, इसी को नोमेनक्लेचर कहते हैं। Every organism is known by different name, है ना। हर ऑर्गेनिज्म का अलग नाम है। हाथी है, कुत्ता है, बिल्ली है, चीता है, आम का पेड़ है, जामुन का पेड़ है, बरगद का पेड़ है, पीपल का पेड़, पेड़ है, ऐसे बड़े सारे वृक्ष हैं। चींटी है, मकड़ी है, मकोड़े हैं, लाल चींटी, काली चींटी, पीली चींटी, नीली चींटी, <laughs> कितनी भी हो सकती है। नहीं, नाम है ना, कुछ ना कुछ तो नाम है। लेकिन क्या आपको पता है, जरूरी नहीं है कि हर ऑर्गेनिज्म का नाम हो ही। जैसे समंदर में गए तो आपने किसी जीव को देखा, आपने कभी देखा ही नहीं पहले, तो आप उसके नाम के बारे में भी नहीं जानोगे। आप ऐसे कहोगे मछली जैसा दिख रहा था या केकड़े जैसा दिख रहा था, है ना। Now every organism has a different name in different part of the world. दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में एक ही जीव के पता नहीं कितने नाम हैं, राइट। जैसे इंसान को इंसान कहते हैं उर्दू में, आदमी कहते हैं हिंदी में, मैन कहते हैं अंग्रेजी में, हैं। इसी तरह से अलग-अलग नाम है अलग-अलग भाषाओं में, ठीक है ना। एक ही चीज के देखो अलग-अलग नाम है।
अब उसमें भी कॉमन नाउन प्रॉपर नाउन है। कहने का मतलब है ये बड़ा जटिल है, लेकिन इसमें कोई साइंटिफिक लॉजिक नहीं है। There is no scientific logic in the given name. अब मेरा नाम प्रदीप है, इसके पीछे कोई लॉजिक है क्या? मेरे पेरेंट्स को अच्छा लगा उन्होंने रख दिया है, इसके पीछे का उनका अपना लॉजिक रहा होगा कुछ, क्यों रखना है, है? नाम तो कई बार ऐसे भी रखे जाते हैं, नाम कोई चूज हुआ और पता चला पड़ोस में बच्चे का वही नाम है, तो लोग कहेंगे नहीं नहीं नाम चेंज कर दो क्योंकि सेम सेम नाम हो जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा। ऐसी बातें भी हमें देखने को मिलती हैं। कहने का मतलब इसमें कोई लॉजिक नहीं है। तो कुछ डिसएडवांटेजेस हैं इन कॉमन नेम्स के, जो कॉमन नेम्स हैं, सिंपल नेम्स हैं जिनमें कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। Name causes a lot of confusion in the scientific world and all the scientists may not be aware of the different vernacular name. Yeah? अब चाइना में पाया जाने वाला कोई पौधा, उसका कुछ भी नाम रख दे, शिंग जिंग पिंग, है। अब <laughs> एक, एक इंसान भारतवर्ष में रहता है, वो क्या जाने ये अनोखी भाषा, उसकी समझ में नहीं आएगा। जापान वाले कुछ अलग ही नाम रख देंगे, फ्रेंच वाले अलग ही रख देंगे, है ना। तो कंफ्यूजन है। Now some organism may not have a common name also. कोई कोई ऑर्गेनिज्म है उसका नाम ही नहीं है, मछली है जी, समंदर में गए मछलियां, बहुत तरह की मछलियां, कौन सी मछली, सारी मछलियों के नाम नहीं पता, ऐसा होता है। चिड़िया, चिड़िया दिखाई पड़ी हमें बहुत सी, कौन सी चिड़िया, नाम नहीं पता जी, मैना जैसी लग रही थी, बुलबुल जैसी लग रही थी। सिचुएशन है ना ऐसी। तो single name can be used for different organism also. हम्म, ये डिसएडवांटेजेस हैं, एक ही नाम से, ये भी मैना वो भी मैना, है, ये भी तोता वो भी तोता। मैं आपको बताऊं, जो छोटा वाला तोता होता है, हरे कलर का जो तोता हमारे देश का पाया जाता है, वो तो तोता है ही है। एक ब्राजीलियन मकाओ है, उसको भी लोग तोता कहते थे, हैं। ब्राजीलियन मकाओ के कई वेरिएंट हैं, कोई एक में ब्लू कलर ज्यादा होता है, एक में रेड कलर, तो लोग ऐसे ही नाम रखते हैं, लाल तोता, हरा तोता, हम्म, इसी तरह के नाम है, है ना। So name of an organism in one place may have a different meaning in another place. किसी एक ऑर्गेनिज्म का कहीं पर कुछ नाम है, उसकी मीनिंग किसी और इलाके में अलग है, है ना। साउथ की कोई लैंग्वेज है, तमिल या कौन सी है, उसमें कुत्ते को पट्टी कहते हैं, पट्टी। अब ये पट्टी तो पट्टी होती है जो बुखार में सर पे रखी जाती हिंदी में, तो ये देखो फिर कंफ्यूजन है। तो ये कंफ्यूजन ना हो इसके लिए जरूरी है साइंटिफिक वे, और इसमें सबसे प्रमुख जो है वो है binomial system. And this binomial system को सबसे पहले प्रपोज किया था गैस्पर्ड बाउहीन ने प्रपोज किया था। ये है गैस्पर्ड बाउहीन। इन्होंने अपनी किताब पिनैक्स थियाट्री बॉटनिसी में इस टर्मिनोलॉजी को यूज किया था कि दो पार्ट में नाम रखा जाना चाहिए। उससे पहले या इनके ज़माने में भी, गैस्पर्ड बाउहिन के टाइम में भी एक एक प्लांट या ऑर्गेनिज्म के कई कई पार्ट में नाम थे, दो पार्ट, तीन पार्ट, चार पार्ट, है ना, इस तरह से नामकरण थे, जिसको हम ट्राइनोमियल या पॉलिनो, ट्राइनोमियल तो कहीं कहीं थोड़ा बहुत अब भी यूज में है, पॉलिनोमियल टाइप का नॉमेनक्लेचर। इस नॉमेनक्लेचर को गैस्पार्ड बाउहिन ने सबसे पहले इसका जिक्र किया था, लेकिन इस सिस्टम को एक्चुअल में इंट्रोड्यूस किया कैरोलस लिनियस ने। कैरोलस लिनियस, जिनको फादर ऑफ टैक्सोनॉमी भी कहा जाता है, he is regarded as the founder of binomial nomenclature system. इन्होंने इस पर वर्क किया, इसको पॉपुलराइज किया और बहुत से ऑर्गेनिजम्स के नामकरण किए इन्होंने खुद। 5000 से ज्यादा ऑर्गेनिजम्स के नाम इन्होंने रखे, ठीक है, 5000 से ज्यादा ऑर्गेनिजम्स के नाम, it's not a small thing, ठीक है। तो बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर और टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज को भी ईजाद किया इन्होंने, नाम रखोगे तो फिर किस आधार पर रखोगे। सो इन सारी बातों को मद्देनजर रखते हुए कि कॉमन नेम में कंफ्यूजन है, ज्यादा पार्ट में नाम होगा तो भी दिक्कत है, इन सारी बातों को ध्यान में रखते हुए Carolus Linnaeus gave us binomial nomenclature, father of taxonomy. ये है कैरोलस लिनियस, इनको कहा जाता है father of taxonomy, father of taxonomy, ठीक है। So this is Carolus Linnaeus. So Linnaeus proposed scientific names of 5,900 species of plant in his book Species Plantarum. तो इन्होंने अपनी किताब स्पीशीज प्लांटेरम में, इनकी किताब का नाम भी आपको दिख गया, इन्होंने स्पीशीज प्लांटेरम को फर्स्ट में 1753 को पब्लिश किया और तब जाकर के 5900 प्रजातियों के नाम मिले। Linnaeus proposed scientific names of 4,326 species of animals also in his book Systema Naturae. इनकी एक और किताब सिस्टेमा नेचुरे, इसमें एनिमल्स के भी नाम मिलते हैं। इसके टेंथ एडिशन को पब्लिश किया गया फर्स्ट अगस्त 1758, संशोधन होने के बाद। So initiation of binomial system for animals is believed to started on after first August 1758, है ना। तो ये एक आपको आइडिया है 1750 के बाद का ही, साढ़े है अठारहवीं शताब्दी के मध्य में से जो है ये जो पद्धति है निकल करके आई और इसको पॉपुलराइज किया गया।
समझ में आई बात? तो initiation of the binomial system it started on first of August 1758 से आप मान सकते हैं, ठीक है। So binomial nomenclature is the scientific naming of organism, और इस नेमिंग के प्रोसेस में हम दो प्रमुख कैटेगरी का इस्तेमाल करते हैं। एक है जीनस। जीनस को यूज करने की आवश्यकता होती है क्योंकि जीनस और स्पीशीज दो पार्ट में इस साइंटिफिक नेम को रखने की प्रक्रिया को कंप्लीट किया जाता है। एक तो जीनस और एक स्पीशीज, है ना। तो टैक्सोनॉमिक हायरार्की में आए आने वाले, अब इसमें देखो kingdom, phylum, class, order, family, genus, species, है ना। कार्ल वूज ने डोमेन की भी परिकल्पना की थी, तो डोमेन का भी जिक्र यहाँ पर है। इस पर डिटेल में जानकारी अगले चैप्टर में बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में हम लेंगे कि क्लासिफिकेशन की पद्धति कैसे कैसे डेवलप हुई। लेकिन हाँ, किंगडम प्रोसेस से तो कैरोलस लीनियस ने ही स्टार्ट किया था। हालाँकि कैरोलस लीनियस ने दो ही किंगडम बताए थे, किंगडम प्लांटे और किंगडम एनिमेलिया। इन्होंने कितने किंगडम बताए? <coughs> ओनली टू किंगडम। बाद में three kingdom, four kingdom, five kingdom, six kingdom, eight kingdom, पाँच ही सबसे ज्यादा पॉपुलर है। छह किंगडम भी आया था अमेरिका में, एट किंगडम भी बना, लेकिन वो पॉपुलर नहीं है। फाइव किंगडम पॉपुलर, उस पर चर्चा करेंगे। Every organism has a common और vernacular name by which it is known. एक कॉमन नाम तो है ही है, इसके अलावा नाम अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग है, इस वजह से आवश्यकता साइंटिफिक नेम की। रूल्स ऑफ नोमेनक्लेचर को देख लेते हैं। अब देखिए, रूल्स ऑफ नोमेनक्लेचर में एक जटिलता आई, एक जटिलता आई कि सत्रह सौ तिरपन से पहले जो नामकरण थे उनको तो निरस्त कर दिया गया, मतलब उनको तत्काल प्रभाव से अप्रभावी कर दिया गया कैरोलस लीनियस के हिसाब से। कैरोलस लीनियस ने सबसे पहले जब अपनी किताब छापी सत्रह सौ तिरपन में, तो उसके पहले के जो नाम थे वो सब डिस्कार्ड कर दिए गए, ठीक। अब इसके बाद सत्रह सौ तिरपन के बाद जिस जीव का जो पहला नाम पड़ा वही नाम वैलिड है, उसके बाद अगर कोई दूसरा नाम रख दिया गया वो वैलिड नहीं है, अनलेस उसमें कोई संशोधन किया जाए, लिटरेचर में प्रॉपर लिख करके आए, समझे बात। इसको कहते हैं रूल ऑफ प्रायोरिटी, ठीक है ना। तो nomenclature is done by principle of priority और रूल ऑफ प्रायोरिटी। इसमें क्या कहा गया, if two names are proposed for any plant after 1753, 1753 के पहले वाले तो खत्म ही हो गए, उसको तो छोड़ ही दीजिए। सत्रह सौ तिरपन के बाद प्लांट का अगर दो नाम रखे गए तो जो नाम सत्रह सौ तिरपन के बाद पहले रखा गया था वही माना जाएगा। The valid name is the name proposed first. सत्रह सौ तिरपन के बाद कैरोलस लीनियस ने जो भी नाम रखे या उसके और बाद में जो भी पहला नाम रखा गया वही वैलिड है। जैसे मैंजीफेरा इंडिका खुद कैरोलस लिनियस ने रखा था, अब आप मैंजीफेरा इंडिका को कह दो नहीं हम बदल देंगे, हैं, मैंजीफेरा नहीं रखेंगे, रसराज इंडिका रखेंगे, <laughs> तो ये नहीं चलेगा, है, ये नहीं चलेगा, ठीक है ना। तो if two names are proposed for any animal after 1758, जो इनका फर्स्ट अगस्त 1758 को टेंथ वॉल्यूम पब्लिश हुआ, उसके बाद, उससे पहले के सब निरस्त हो गए। So if names are proposed after 1758, valid name is the name proposed earlier, just after first August, मतलब फर्स्ट अगस्त 1758 से, मान लीजिए ये है फर्स्ट अगस्त, एनिमल की बात कर लें, फर्स्ट अगस्त 1758 की ये तारीख है, ये तारीख है, है वो मुबारक तारीख जिसको रख दिया गया। इस तारीख से पहले के जो भी नाम थे ये सब नाम, मान लो यहां एक नाम दिया किसी ने, फिर किसी ने दिया था, फिर किसी ने दिया था, ये सब डिस्कार्ड, इनकी कोई वैल्यू नहीं बची, ठीक। इसके बाद 1758 के बाद किसी ने एक नाम दिया, थोड़े दिन बाद किसी ने एक और नाम दिया। अब आपसे पूछा जाए इन दो नामों में से एक नाम यहां है, एक नाम यहां है, कौन से नाम को मान्यता दी जाए, तो रूल ऑफ प्रायोरिटी या प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी कहता है इसको मान्यता दे दीजिए, उसको डिस्कार्ड कर दीजिए, ठीक है। Same goes for the plant. 1753 से पहले वाले तो सब डिस्कार्ड, और 1753 के बाद में जो पहला नाम दिया गया था वही मान्य, या कोई परिवर्तन हो, जैसे टमाटर का नाम बदल चुका है अब, पहले टमाटर को सेम जीनस में रखा जाता था आलू के जैसे, सोलेनम लाइकोस्पर्सिकम, अब नाम उसका चेंज होकर के लाइकोस्पर्सिकम एस्कुलेंटस रख दिया गया, क्योंकि जीनस ही चेंज हो गया तो ये चलेगा। और उसका जिक्र भी किया गया, संशोधन जो किए जाते हैं उसको लिटरेचर में पब्लिश करना पड़ता है, ठीक है ना। तो इसको हम सबसे इंपॉर्टेंट रूल मानते हैं। अब इन रूल्स को रखता कौन है, who takes care of all these rules, किसको पता होगा? तो कुछ संस्था बनाई गई, एक ऑर्गेनाइजेशन बना जिसका काम है इन नामों को रखना। उस संस्था का नाम है आईसीबीएन, आईसीजेडएन, अलग-अलग हिसाब से। So collection of rules regarding scientific nomenclature of plant is known as International Code of Botanical Nomenclature. ये एक संस्था के द्वारा संचालित किया जाता है और इसको एक पुस्तक के फॉर्म में पब्लिश किया जाता है, यानी कि ICBN is available in the form of a book. और इसमें जो भी संशोधन होते हैं कुछ ईयर्स के बाद उन सब की नई कॉपीज आ जाती हैं बुक्स की। तो आईसीबीएन नाम याद रखिएगा, इसका एब्रीविएशन बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपके मेडिकल एंट्रेंस में, सीयूईटी exam में, किसी भी exam में कभी भी पूछा जा सकता है। ICBN international code of botanical nomenclature, इसका full form as it is याद रखिएगा, कंफ्यूजन कहीं ना हो। सो ICBN was accepted in 1961, काफी लेट एक्सेप्ट किया गया बाद में। ट्वेल्थ इंटरनेशनल कांग्रेस लेनिनग्राड रशिया में हुआ। It revised ICBN in 1975, तो 61 के बाद 75 में रिवीजन हुआ। आफ्टर रिवीजन इसको फिर 1978 में पब्लिश किया गया, है ना, और संशोधन होते रहते हैं। Similarly ICZN international code of zoological nomenclature, animals के नामकरण के लिए। ICNB international code of nomenclature for bacteria, ICVN viral nomenclature का है abbreviation, and international code for nomenclature of cultivated plant. ये जो है बाकी के तीन, ये नॉन इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन आईसीबीएन और आईसीजेडएन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, है ना। These are not much important, इनको याद ना भी रखें तो कोई दिक्कत नहीं, जिसको इंटरेस्ट है वो तो रख ही ले, not much important, ठीक है, इस पर चर्चा यूजुअली नहीं होती है। सो now अब इनके रूल्स को समझ लेते हैं। रूल्स तो लिखे गए आईसीबीएन में, लेकिन रूल है क्या? So each organism has one name consisting of two part. हर एक ऑर्गेनिज्म का एक ही नाम होगा जिसके दो पार्ट होंगे, एक जेनेरिक पार्ट, एक स्पेसिफिक पार्ट, दो हिस्से में होगा। Generic name is written first followed by the specific name. पहले जेनेरिक नेम फिर स्पेसिफिक नेम आएगा। Generic name start with a capital letter, capital alphabet, and the specific name start with a small alphabet. जैसे कि Panthera leo, lion, Panthera, Panthera genus है और ये प्रजाति है लियो, जिसमें स्पीशीज का पहला अक्षर स्मॉल लेटर में। दूसरा एक और हो सकता है पैंथेरा जीनस, इसमें स्पीशीज हो सकती है tigris, T I G R I S, जिसको टाइगर कहते हैं, है ना। So Panthera leo, Panthera tigris. Panthera का पी कैपिटल लेकिन लियो का एल स्मॉल। मेरे नाम में जैसा है Pradeep Singh, तो प्रदीप का पी भी कैपिटल है, सिंह का एस भी कैपिटल है, लेकिन अगर ये एक वैज्ञानिक नाम होता तो ऐसा नहीं होता। तो क्या हम सबके वैज्ञानिक नाम है? अरे भाई हम सब एक ही तो हैं, हम एक ही प्रजाति को बिलोंग करते हैं, होमो सेपियंस, यानी कि इंसान, the human who is wise, बुद्धिमान, है ना।
ठीक है, पैंथेरा टिग्रिस, समझ गए, पैंथेरा लियो। तो ये है कुछ रूल्स। अच्छा, अभी रूल्स खत्म नहीं हुए। हैंड रिटन फॉर्म का अलग रूल है, प्रिंटेड फॉर्म का अलग रूल है स्पीशीज और जीनस के लिए। नेम when रिटन, अगर हम खुद लिखते हैं तो इसको अंडरलाइन करेंगे, और अगर प्रिंट है, टाइप है तो इटैलिक्स में रहेगा। इटैलिक्स मतलब स्लैंटिंग लेटर। जैसे ये देखिए मैंजीफेरा इंडिका, आम का वैज्ञानिक नाम, तो इसको स्लैंटिंग लेटर में दिखाया गया। लेकिन अगर इसी शब्द को मैं लिखूं तो मेरे राइटिंग में सीधा और स्लैंटिंग में फर्क करना मुश्किल है, तो इसलिए इसको मैं स्लैंटिंग में नहीं लिखूंगा, क्योंकि मैं कंप्यूटर तो हूं नहीं। मैं क्या करूंगा, अपनी ही हैंडराइटिंग में लिखूंगा और लिखने के बाद दोनों पोर्शन को अलग-अलग अंडरलाइन कर दूंगा। मेरा काम समाप्त हो गया, मैंने साइंटिफिक नेम लिख दिया, है ना। मयूर का साइंटिफिक नेम मोर का पेवो क्रिस्टेटस, कमल का साइंटिफिक नेम निलंबो न्यूसीफेरा, पोटैटो का scientific name Solanum tuberosum, banyan का साइंटिफिक नेम याद है किसी को? फिकस बेंगालेंसिस, ठीक है। ये जो नाम मैंने बताया ये सब हमारे देश के कुछ महत्वपूर्ण चीजों के नाम हैं, जैसे कि national fruit mango Mangifera indica, national animal tiger Panthera tigris, national bird peacock Pavo cristatus, ठीक है ना, national tree banyan Ficus bengalensis, ठीक है, नेशनल फ्रूट आलू ही है शायद <laughs> आलू हालांकि हमारे देश का नेटिव नहीं है, साउथ अमेरिका के जंगलों से इंट्रोड्यूस किया गया था दुनिया में। जब अमेरिका की खोज हुई उसके बाद आलू की खोज हुई। खैर एनीवे, अगर आलू को मान लें, क्यों हमारे देश में तो बहुत यूज होता है आलू, है ना, तो सोलेनम ट्यूबरोजम, है ना। इस तरह से साइंटिफिक नेम्स आपको ध्यान में रखने हैं। जितने ज्यादा आप याद कर रख सकें अच्छी बात है, आपका इंटरेस्ट शो होता है कि आपको वाकई में बायोलॉजी में दिलचस्पी है या नहीं, है ना। नाम को याद रखना भी एक कला है, और मैं तो एक बार दो बार सुन लेता हूं तो मुझे याद हो जाते हैं। जैसे हेमीडैक्टिलस फ्लैविविरिडेंस, छिपकली का साइंटिफिक नेम है। तो इस तरह से बहुत तरह के साइंटिफिक नेम आपको मिलेंगे पढ़ने को। So author, name of the author who first describe the species is written after the name as full और एब्रीविएशन। जैसे पहले चलन था मैंजीफेरा इंडिका लिन, एब्रीविएशन में लिख दिया गया, लिनियस ने नामकरण किया। बाद में इतने नाम हो गए कि कौन-कौन से साइंटिस्ट का नाम दिया जाए, इसलिए वो हटा दिया गया बाद में, अब नहीं यूज करते। Name are usually in Latin language, नामों को हमेशा लैटिन भाषा में ही लिखा जाता है। And it is a dead language, तो इसमें कोई इवोल्यूशन नहीं होगा। आप कहेंगे लैटिन में कैसे लिखेंगे? देखो ये जो शब्द है मैंजीफेरा, ये लैटिन भाषा का ही सब शब्द है, मैंगो के लिए मैंजीफेरा कहा जाता था लैटिन में, और इंडिका फॉर इंडिया, इस तरह से। लेकिन आप कहेंगे कि दुनिया में कहीं और ढूंढा गया कोई नाम, जरूरी तो है नहीं लैटिन भाषा में हर चीज का नाम हो ही। अगर नहीं भी है तो भी जिस तरीके से लैटिन भाषा का उच्चारण होता है, उसको लिखने का तरीका है, उसी तरह से नाम को कन्वर्ट कर दिया जाता है, ठीक है ना। जैसे कॉमन एग्जांपल देता हूं, आपने चाइना रोज का नाम सुना है? गुलहड़ का फूल, चाइना रोज, जबा फूल, गुलहड़ का फूल लाल कलर का होता है। हिबिस्कस रोजा साइनेंसिस, ये उसका नाम है। लेकिन हिबिस्कस की एक प्रजाति हमारे देश के पंजाब के होशियारपुर में पाई गई, वहीं पाई जाती है, एंडेमिक है, वहीं पाया जाता है, वो प्रजाति कहीं और नहीं है। तो जब उसका नामकरण रखने की बारी आई तो जीनस तो सेम हो गया हिबिस्कस, और स्पीशीज के नाम पे लिख दिया गया होशियारपुरेंसिस। होशियारपुर नहीं है, होशियारपुरेंसिस। क्यों? क्योंकि वो लैटिन के हिसाब से उसको रख दिया गया, ठीक है। घने जंगल में दो वैज्ञानिक सुबह सुबह गए टहलने, मॉर्निंग वॉक करने गए सुबह सुबह, एक सच्ची घटना है। मॉर्निंग वॉक करने गए, उनको एक नई प्रजाति मिल गई, दुनिया का सबसे बड़ा फ्लावर जो सबसे बदबूदार भी है। तो दोनों वैज्ञानिकों में एक का नाम था मिस्टर आर्नोल्ड और एक का नाम था मिस्टर रैफल्स। ढूंढा उन्होंने ही, दोनों ने मिलकर। नामकरण क्या हुआ? रेफ्लेशिया आर्नोल्डी, समझे? तो दिस इज यूनिक, है ना। नाम तो है मिस्टर रैफल्स और मिस्टर आर्नोल्ड के ऊपर, लेकिन उसको लैटिनाइज किया गया, लैटिन की भाषा के हिसाब से मॉडिफाई कर दिया गया और नाम रख दिया गया Rafflesia arnoldii. I hope this is clear कि लैटिन भाषा का इस्तेमाल किस तरह से होता है। जो तो लैटिन में शब्द है वो यूज कर लिया गया, या किसी के नाम पे रखना है तो लैटिनाइज कर दिया जाता है। लैटिन क्यों ली गई? क्योंकि वो एक डेड लैंग्वेज है, उसमें कोई इवोल्यूशन नहीं होगा, कोई बदलाव नहीं होगा, चेंज नहीं होगा, तो आगे कभी दिक्कत नहीं होगी। अब इसके बाद टॉटोनिम्स पर चर्चा हुई। टॉटोनिम्स क्या है? अगर हम किसी जीनस का और स्पीशीज का सेम नाम रख दें तो इसको टॉटोनिम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? टॉटोनिम कहा जाता है। सेम ही नाम रख दो, जीनस का और स्पीशीज का सेम नाम। टॉटोनिम्स को जूलॉजी में ICZN, international code of zoological nomenclature में तो मान्यता मिली, लेकिन आईसीबीएन ने इसको खारिज कर दिया। मतलब किसी भी प्लांट का अगर आप टॉटोनिम बनाते हैं तो वो मान्य नहीं है। एनिमल्स में टॉटोनिम मान्य है, जैसे कि हाइना हाइना लिनियस ने ही रखा था हाइना हाइना, हाइना है ये, लकड़बग्घा, हाइना। जैसे कि एक्सिस एक्सिस चिंकारा हिरन, एक्सिस एक्सिस, नाजा नाजा किंग कोबरा का साइंटिफिक नेम, कतला कतला मछली का साइंटिफिक, गोरिल्ला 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 का साइंटिफिक नेम। तो ये जो टर्मिनोलॉजी है, वुल्पेस वुल्पेस रेड फॉक्स का साइंटिफिक नेम, दोनों जिसमें जीनस स्पीशीज सेम है, ये टॉटोनिम है। Tautonym is applicable in zoological nomenclature, not valid in botanical nomenclature. It is not valid, it is not valid for plants, है ना। प्लांट्स के लिए आप इस तरह के नामकरण नहीं रख सकते, ये वैलिड नहीं है, प्लांट के लिए इसको नहीं मान्य माना जाएगा। चलिए कुछ एडवांटेजेस भी देख लेते हैं साइंटिफिक नेम का। It helps in the identification of all the different species in different countries of the world. सारी दुनिया की प्रजातियों की जानकारी रखी जा सकती है बिना किसी कंफ्यूजन के, क्योंकि सबको एक ही एक नाम मिलना है, ठीक है ना। Newly found organism can be given a scientific name without creating any confusion. आप कोई जीव ढूंढ लीजिए, आपके हिसाब से नाम रख दिया जाएगा, आपके नाम के ऊपर नाम रख दिया जाएगा, है ना। ऐसी बातें तो करी जा सकती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। और यही रहा हमारा हायरार्की ऑफ क्लासिफिकेशन। अब इस हायरार्की को भी समझते हैं जरा, क्लासिफिकेशन की हायरार्की को। देखिए, जब हम बात करते हैं किसी एक किंगडम की, जगत की, है, राज्य की, साम्राज्य की, तो एनिमल किंगडम की बात करें, एनिमल किंगडम की बात करें तो सब एनिमल आ गए ना उसमें, उसमें कोई छूटा तो नहीं, इट इंक्लूड्स एवरी एनिमल। लेकिन जैसे ही हम उससे नीचे एक छोटी कैटेगरी में आए, जिसको कह दें फाइलम या प्लांट में कह दें डिवीजन, तो एक पर्टिकुलर ग्रुप हो गया। फिर उसके नीचे आए, कोई क्लास की चर्चा हमने कर ली, मछलियों का क्लास, तो मछलियां ही आ गईं। इसके नीचे आ गए ऑर्डर की बात कर ली। इस तरह से छोटी छोटी कैटेगरीज बनती चली जाती है। So organism are placed in different categories on the basis of similarities and differences. This process of classification is called taxonomy. इसी को टैक्सोनॉमी कहा जाता है, है ना, क्लासिफिकेशन के प्रोसेस को। यहां पर जनरल कैरेक्टरिस्टिक हो जाएंगे, स्पीशीज में आते आते बहुत निर्दिष्ट स्पेसिफिक कैरेक्टरिस्टिक पर बात आ जाती है। So categories are a part of taxonomic arrangement and hence known as taxonomic categories, and all categories together form taxonomic hierarchy. सारी कैटेगरीज को मिला लो तो टैक्सोनॉमिक हायरार्की हो गई, है ना। कैटेगरी मतलब एक एक सीढ़ी, उस सीढ़ी पे कौन खड़ा है वो टैक्सॉन है। किंगडम कैटेगरी है, एनिमेलिया उस सीढ़ी के ऊपर एनिमेलिया है तो वो टैक्सॉन है।
ठीक है ना। सो एग्जाम्पल देख लीजिए, तो जैसे किंगडम हो गया, कोई भी किंगडम हो सकता है, तो this is category, but Plantae जैसे ही आ गया तो ये टैक्सॉन है, ये ध्यान रखिएगा। Scientific term for the category is taxon. जैसे मान लीजिए सीढ़ी होती है ना, सीढ़ी ऐसे मान लो, यहां पर जो खड़ा है, यहां पर जो खड़ा होगा वो किंगडम को रिप्रेजेंट करेगा। मान लीजिए ये किंगडम को रिप्रेजेंट करेगा, से फॉर एग्जांपल किंगडम, तो ये तो हो गई सीढ़ी, यानी कि ये हो गई कैटेगरी। और इसके ऊपर मान लीजिए हमने एनिमेलिया को रख दिया, एनिमेलिया, एनिमेलिया, तो ये जो एनिमेलिया है ये टैक्सॉन हो गया और ये किंगडम हो गया, है ना। नीचे से ऊपर भी बना सकते हैं सीढ़ी, ऊपर से नीचे भी बना सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द यूसेज। तो किंगडम हो गया। अब यहां कोई फाइलम लिख लो, फाइलम कॉर्डेटा, है ना, या फाइलम एस्कलमिन्थस, फाइलम पॉरीफेरा, कोई भी फाइलम आ सकता है। तो ये जो फाइलम वाला बात है, किंगडम के बाद जो फाइलम शब्द है, ये तो सीढ़ी का एक हिस्सा हो गया। फाइलम मतलब इसको आप कैटेगरी कहिए। Kingdom, phylum, class, order, family, genus भी सब कैटेगरीज हैं, और उन कैटेगरीज पे जो लाई करता है, जो उस कैटेगरी में फिट होता है, वो टैक्सॉन है, है ना। तो फाइलम हो गया, फाइलम हम लिख लेते हैं निडेरिया, निडेरिया एनिमल किंगडम का फाइलम निडेरिया। तो ये निडेरिया शब्द क्या है? निडेरिया शब्द है एक टैक्सॉन, और फाइलम क्या है? कैटेगरी। बस ये ध्यान रखना है, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं। So different categories in a descending order are kingdom, phylum और डिवीजन। प्लांट के लिए फाइलम की जगह डिवीजन शब्द यूज होता है। Class, order, family, genus, species, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया। तो ये सारे के सारे कैटेगरीज हैं, इनमें जो फिट होगा उसको हम टैक्सॉन कह देंगे, और सारे टैक्सॉन एक साथ टैक्सा प्लूरल। तो शुरू करते हैं स्पीशीज से। Species is the lowest and the basic unit in the taxonomic hierarchy. सबसे पहले सीढ़ी जहां से शुरू होगी, जो सबसे निचला हिस्सा है, जरूरी नहीं सीढ़ी आप किस हिसाब से दिखा रहे हो, सीढ़ी तो सीधी उल्टी दोनों तरह से दिखाई, फर्स्ट स्टेप कह सकते हैं, शुरुआत यहीं से होती है, सिंपलेस्ट, सबसे छोटा यही है। It has maximum common characteristic between them. दो जीव, जैसे हम, मैं और आप, आप सब स्टूडेंट्स मेरे, मैं और आप किसी के साथ भी कंपेयर कर लूं, हमारे बीच में सिमिलैरिटीज ज्यादा हैं कंपेयर टू मैं अपना और एक टाइगर के साथ कंपैरिजन करूं। भाई मेरे पूंछ तो है नहीं, मेरे इतने बड़े दांत तो है नहीं, क्लॉज तो नहीं, आप।